सरोगेसी का मतलब है किराए की कोख। तो अभी तक हमने पढ़ा, समझा आईवीएफ के बारे में, और हमने ये देखा कि अगर फेलोपियन ट्यूब में किसी तरह की कोई समस्या आ रही है, फेलोपियन ट्यूब में फर्टिलाइजेशन अगर नहीं हो पा रहा है, तब हम देखते हैं कि डॉक्टर आईवीएफ का ऑप्शन देते हैं और आईवीएफ तकनीकी का इस्तेमाल करके क्या किया जाता है, तो आईवीएफ तकनीकी का इस्तेमाल करके फर्टिलाइजेशन का काम कराया जाता है। यहां पर थोड़ा सा अंतर है, ध्यान से समझना है। अब हम बात कर रहे हैं कि गर्भाशय में अगर कोई जो संबंधित महिला है, इस महिला के गर्भाशय में समस्या है, यानी कि वो गर्भाशय में बच्चे को नहीं पाल पा रही है, तो अब तक दुनिया के किसी भी लैब में, किसी भी प्रयोगशाला में कृत्रिम तरीके से गर्भाशय का निर्माण नहीं किया जा सका है, ऐसी परिस्थितियों का निर्माण नहीं किया जा सका जिन परिस्थितियों में एक शिशु का विकास होता है। तब हम क्या करते हैं, तो हम इसी दंपत्ति का, जो ये दंपत्ति है, इसी दंपत्ति का हम आईवीएफ तकनीकी का इस्तेमाल करते हैं और आईवीएफ तकनीकी का इस्तेमाल करके जो जाइगोट हमें प्राप्त होता है, इस जाइगोट को किसी अन्य महिला के गर्भाशय में ले जाकर स्थापित कर देते हैं। तो हम किसी अन्य महिला के गर्भाशय में जो ये जाइगोट प्राप्त हुआ इसे ले गए और हमने क्या किया, तो किसी अन्य महिला के गर्भाशय में इसे हमने स्थापित कर दिया। जब 16 से 32 ब्लास्टुला स्टेज में पहुंचता है ये भ्रूण, यहां पर इसका भ्रूणीय विकास होता है और भ्रूणीय विकास होने के पश्चात एक शिशु का जन्म होता है। तो जब एक शिशु का जन्म होता है, इस शिशु को के जन्म देने वाली जो ये मां है, इस मां को कहते हैं इस शिशु की सरोगेट मदर, जो मां इसे अपने गर्भ में विकसित करती है। जबकि ये दोनों माता-पिता इस बच्चे के क्या कहलाएंगे, तो हम कह सकते हैं ये दोनों माता-पिता इस बच्चे के जैविक माता-पिता हैं, जिनके स्पर्म और ओवम का इस्तेमाल करके इस बालक का विकास किया गया है।